Good afternoon class nine. I hope कि आप अच्छे होंगे सभी लोग। देखो बच्चों, परसों हमने सेल के बारे में पढ़ा था, थोड़ा सा आपको रिकॉल कराते हैं, ठीक है। सेल क्या था कि हमारे शरीर की या किसी भी जीवित शरीर की सबसे छोटी संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई को सेल कहते हैं। और सोलह सौ पैंसठ में रॉबर्ट हुक ने सेल की खोज करी थी, ठीक है। फिर हमने पढ़ा था कि कोशिका के तीन पार्ट होते हैं, किसी भी कोशिका के मुख्य तीन पार्ट होते हैं, कोशिका भित्ति, केंद्रक और जीव द्रव्य, ठीक है। फिर हमने समझा था जो जीव द्रव्य है वो क्या है, कोशिका के अंदर पाया जाता है, उसमें विभिन्न प्रकार के कोशिकांग पाए जाते हैं, यानी कि कोशिका के अंदर पाए जाने वाले अंगकों को क्या कहते हैं, कोशिकांग कहते हैं। तो उसमें हमारा पहले अंतःप्रद्रव्यी जालिका हो गया था, गोल्जी काय भी हो गया था, लाइसोसोम हो गया था, माइटोकॉन्ड्रिया भी हो गया था। आज जो है हमारा प्लास्टिड है, ठीक है, प्लास्टिड। तो प्लास्टिड में हम क्या देखते हैं कि ये तीन प्रकार का होता है, ठीक है, तीन प्रकार का होता है, ठीक, तीन प्रकार का होता है, हरित लवक और वर्णी लवक और अवर्णी लवक, ठीक है। प्लास्टिड क्या है, तीन प्रकार का है। पहला हरित लवक जो कि फोटोसिंथेसिस या प्रकाश संश्लेषण में काम आता है। दूसरा होता है वर्णी लवक, जैसे कि आपने देखा होगा टमाटर या जो भी कलरफुल फ्लावर होते हैं वो इन्हीं के कारण क्या होते हैं, कलरफुल होते हैं, ठीक है। फिर आपका आता है अवर्णी लवक, ये क्या होते हैं, कलरलेस होते हैं, कि इनमें कोई भी कलर नहीं होता है। फिर ये तो हो गया प्लास्टिक्स के बारे में। लास्ट जो हमारी नेक्स्ट है रसधानी, ठीक है। रसधानी क्या है कि इसका चित्र दिखाते हैं आपको, ठीक। तो यहाँ पे जो सबसे बड़ी आपको ये जो पूरा होल संरचना दिखाई दे रही है, ये क्या है, रसधानी। तो ये क्या कहती है, प्लांट सेल में आकार में बड़ी पाई जाती है और जंतु कोशिका में क्या होती है, छोटी पाई जाती है, ठीक है। और रसधानी का क्या कार्य है, ये स्फीति और कठोरता दोनों ही क्या देती है, प्लांट सेल को देती है। और विभिन्न और इसके अंदर क्या होते हैं, विभिन्न कार्बनिक पदार्थ होते हैं, जैसे शर्करा है, अमीनो अम्ल है, ठीक। तो ये सारी चीज़ें कहाँ पाई जाती हैं, हमारे रसधानी के अंदर पाई जाती हैं, ठीक है बच्चों। अब इस चित्र को आप देखिएगा, ये जो चित्र है ये क्या है, पादप कोशिका का चित्र है। तो सबसे पहले हमने क्या पढ़ी थी, कोशिका भित्ति पढ़ी थी, ठीक है। तो कोशिका भित्ति क्या है, देखिए ये जो सबसे बाहर आउटर मोस्ट पार्ट है वो क्या है आपकी कोशिका भित्ति, ठीक है। ये कोशिका भित्ति यहाँ पे लिखा हुआ है कोशिका भित्ति, जो प्लांट सेल प्लांट सेल में पाई जाएगी, यानी कि पेड़ पौधों में पाई जाती है, पर जंतु कोशिका में नहीं पाई जाती। फिर दूसरा है हमारा कोशिका झिल्ली। कोशिका झिल्ली क्या करती है? सेलेक्टिव चीज़ों को ही अंदर बाहर आने देती है, ठीक है। उसके बाद हमने क्या पढ़ा था? अंतःप्रद्रव्यी जालिका, ठीक। अंतःप्रद्रव्यी जालिका देखिए यहाँ पे केंद्रक है, केंद्रक के बाहर से जिग जग करके लगे हुए हैं और इसमें मैंने आपको दो प्रकार की बताई थी, एक तो बताई थी खुरदरी और दूसरी क्या बताई थी? स्मूथ। तो खुरदरी जो अंतःप्रद्रव्यी जालिका होती है वो क्या करती है? प्रोटीन का संश्लेषण करती है। क्या करती है? प्रोटीन का संश्लेषण करती है, ठीक है। और दूसरे प्रकार की जो स्मूथ सेल है वो क्या करती है? वसा और लिपिड का संश्लेषण करती है। किसका? चिकनी जिसका करती है, वसा और लिपिड का संश्लेषण करती है, ठीक है। फिर हमने इसमें पढ़ा था लाइसोसोम। तो लाइसोसोम क्या है? कहीं कहीं पर छोटे छोटे से जो बिंदे जैसे दिखाई दे रहे हैं, होल जैसे दिखाई दे रहे हैं, ये क्या है आपकी? लाइसोसोम है, ठीक। तो लाइसोसोम को हमने क्या कहा था उस दिन? आत्मघाती की थैली, क्योंकि ये क्या करते हैं, जितने भी हानिकारक जीवाणु विषाणु हमारे शरीर में जाते हैं उनको नष्ट कर देते हैं और आवश्यकता पड़ने पर अपने ही <clears throat> सेल को क्या कर देते हैं, जटिल एंजाइम इनके पास पाए जाते हैं तो उसका क्या कर देते हैं, पाचन कर देते हैं ताकि पूरे सेल में इन्फेक्शन ना हो, ठीक। फिर हमने पढ़ा था माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है। यहाँ पे जो सूत्र कणिका लिखा हुआ है हिंदी में, तो ये क्या है? माइटोकॉन्ड्रिया। और माइटोकॉन्ड्रिया को हमने क्या बोला था? Power house of the cell, यानी कि कोशिका का विद्युत गृह, क्योंकि यहाँ पर क्या बनते हैं? एटीपी बनते हैं, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। क्या बोलते हैं इसको? एटीपी। क्या बोलते हैं? एटीपी, यानी कि एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। तो इस वजह से कोशिका को हम क्या बोलते हैं? सेल का पावर हाउस। फिर हमने क्या पढ़ा था? प्लास्टिड्स पढ़े थे अभी जो हमने, ठीक। तो उस वो क्या है, यहाँ पर कहीं दिखा लिखा होगा हरित लवक करके, ठीक, ये लिखा हुआ है हरित लवक। तो ये क्या कितने प्रकार के थे हमारे जो प्लास्टिड थे? तीन प्रकार के, हरित लवक और क्या थे, वर्णी लवक और अवर्णी लवक, ठीक। फिर यहाँ पे लिखा हुआ है राइबोसोम। तो राइबोसोम क्या करते हैं? प्रोटीन सिंथेसिस करने में मदद करते हैं, ठीक हो गया। और कहाँ पाए जाते हैं? खुरदरी अंतःप्रद्रव्यी जालिका के अंदर पाए जाते हैं। और राजधानी अभी आपको बताई थी कि राजधानी क्या होती है? कोशिका में एक बड़ा सा होल होता है और उसके अंदर क्या बना रहता है? सेल सब भरा रहता है, जो कि झिल्ली कोशिका को स्फीति और कठोरता प्रदान करता है और इसमें बहुत सारे कार्बनिक अम्ल मिले रहते हैं, ठीक है। तो ये क्या है? एक पादप कोशिका का चित्र है और आप इसको बनाने की प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है। आज के लिए इतना ही। कल फिर हम प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक सेल के बारे में पढ़ेंगे, ठीक हो गया। ओके बच्चों।